आप सभी का इस विडियो में स्वागत है। थॉमस हमने दान करने के लिए जो कपड़े कठा किये हैं उन्हें हम इस घनाकार डिब्बे में रखते हैं। ऐसा जरूरी नहीं है थामस। चलो हम गणित के द्वारा इस उल्जन का हल धून ले। ये गणित का समय है। मानस तुम इस घनाकार डिब्बे का आयतन ढून लो और मैं घनाभाकार डिब्बे का आयतन ढून लेता हूँ। दोनों अपने अपने डिब्बों के आयतन धूनने में जुट गए। दोस्तों, यदि घनाकार डिब्बे के भुजाओं की लंबाई 35 सेंटीमीटर है और घनाभाकार डिब्बे की लंबाई, चोड़ाई और उंचाई क्रमशह 27 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर हैं, तो क्या आप इन दोनों डिब्बों का आयतन धून सकते स्वयम प्रयास करने के लिए विडियो को रोकें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें कप्तान मानस और थॉमस ने भी इन तरहों से दोनों डिब्बों के आयतन ढून लिये देखो थॉमस घनाकार डिब्बे का आयतन 42,875 घन सेंटीमीटर है और घनाभाकार डिब्बे का आयतन 13,500 घन सेंटीमीटर है इसका मतलब घनाकार डिब्बे का आयतन घनाभाकार डिब्बे के आयतन से काफी ज्यादा है ये एक बहुती सामान्य मिथ्याधार्णा है कि दो समान दिखने वाले घन और घनाब आकारों में घनाब का आयतन हमेशा घन के आयतन से अधिक होता है लेकिन जैसा की हमने अभी देखा ऐसा हमेशा जरूरी नहीं है तुम्हारी बात बिल्कुल सही है मानस अब मैं ये गलती कभी नहीं दोराओंगा देर आए दुरुस्ताए चलो अब हम जल्दी से अपनी दुनिया में लोटकर कपड़ों को घनाकार डिब्बे में भर ले और चलकर इन्हें दान कर दे दोनों दोस्तों ने मिलकर वो कपड़े डिब्बे में भर लिये और उन्हें दान करने निकल पड़े दोस्तों इस विडियो में हमने घन के आयतन वॉल्यूम ओफ क्यूब पर आधारित कुछ मिथ्याधारनाओं को देखा तो उम्मीद है कि अब आपको घन के आयतन वॉल्यूम ओफ क्यूब की अच्छी समझ हो गई होगी